Hello friends, आप सभी का BAMS made easy by S square channel में स्वागत है। इसके प्रीवियस वीडियो में हमने Rognidan में कॉन्सेप्ट ऑफ आम देखा था, ठीक है। उसके ही आगे का चैप्टर है Assessment Of Ama. तो जो हमारा न्यू ncism का syllabus है उसके अकॉर्डिंग ही हम टॉपिक देखेंगे। तो इसमें तीन टॉपिक है। सबसे पहला है कॉन्सेप्ट ऑफ साम, वो हम आज डिस्कशन करेंगे। दूसरा टॉपिक है describe specific feature of Sam and Niram dosh and Purish. साम और निराम दोष के फीचर्स और साम और निराम पुरुष के फीचर्स, ठीक है, वो हम कल डिस्कशन करेंगे। और तीसरा है ये जो फीचर्स है वो आपको पेशेंट में देखने हैं, ठीक है। तो आप जहाँ पे भी पढ़ते हैं उसके आसपास जो हॉस्पिटल है आपको जाके वो सिम्टम्स फीचर्स आपको पेशेंट में देखने हैं, ठीक है। तीसरा टॉपिक मैं आपको नहीं करा सकती, वो आपको खुद ही करना है। तो ये दो टॉपिक मैं आपको कराऊंगी, ठीक है। तो सबसे पहले आज हम देखेंगे कॉन्सेप्ट ऑफ आम। हमने फूड लिया, इंजेस्टेड फूड, और अगर हमारी अग्नि प्रॉपर नहीं है, मतलब कि अग्नि मंद है, तो क्या होगा? तो अष्टांग हृदय की एक कोटेशन है, सर्वे रोगाः अपि मंदे अग्नौ, सभी जो रोग है वो मंद अग्नि की वजह से होते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पे बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि अगर हमारी अग्नि मंद है, प्रॉपर डाइजेशन नहीं कर पा रही, तो क्या होगा, ठीक है। तो हमने खाना लिया, अग्नि मंद है, तो उसकी वजह से क्या होगा, डाइजेशन और मेटाबॉलिज्म प्रॉपर नहीं होगा, ठीक है। तो जो भी हमारे फूड कंपोनेंट है उस पर प्रॉपर प्रोसेस नहीं होगी, ठीक है, मेटाबॉलिज्म नहीं होगा, और उसकी वजह से क्या होगा, आम मतलब कि अपक्व आहार रस हमारे आमाशय में रहेगा, ठीक है। अपक्व मतलब कि प्रॉपर डाइजेशन नहीं हुआ, और आहार से जो पहली धातु बनती है वो है रस धातु, तो उसका ही प्रॉपर डाइजेशन नहीं होगा, मतलब रस धातु प्रॉपर नहीं बनेगी, ठीक है। और वो जो हमारा अपक्व आहार रस है वो आमाशय में ऐसे ही पड़ा रहेगा, ठीक है। मैं आपको आम की बहुत सारी डेफिनेशन करवा चुकी हूँ, ठीक है। तो वो जो इनडाइजेस्टेड फूड है उसे हम आम कहते हैं। फिर it has the capacity to vitiate the doshas thereby disturbing the homeostasis. तो जो हमारा आम है उसके पास कैपेसिटी है कि वो दोषों को दूषित कर सकता है, ठीक है। इसकी वजह से वो जो हमारी होम्योस्टेसिस है उसको डिस्टर्ब करता है, ठीक है। इसलिए दुष्यति इति दोषाः, ठीक है, जो दूषित करे उसे दोष कहते हैं, लेकिन दोष को भी दूषित कौन कर सकता है, तो आम कर सकता है, ठीक है। It is considered as one of the important व्याधि घटक, ये एक इम्पॉर्टेंट व्याधि घटक है, responsible for the initiation of the disease process in the body, ठीक है। कोई भी डिजीज के लिए ये एक इम्पॉर्टेंट व्याधि घटक है, ठीक है। क्योंकि क्यों? क्योंकि सभी रोग किसकी वजह से होते हैं, मंद अग्नि की वजह से, ठीक है। मंद अग्नि की वजह से सबसे पहला डिजीज हमें होगा वो आम होगा, ठीक है। तो आम रिस्पॉन्सिबल है बाकी कोई भी डिजीज के लिए, ठीक है।
तो ये हो गया आम की हमने जो फूड लिया मंदाग्नि की वजह से उसका प्रॉपर डाइजेशन नहीं होता और वो आमाशय में ऐसे ही रहता है, ठीक है। फिर जनरल फीचर्स क्या है आम के, वो मैं इसके प्रीवियस वीडियो में आपको बता चुकी हूँ। स्रोतोरोधः बलभ्रंश गौरव अनिल मूढ़ताः आलस्य अपंक्ति निष्ठिव मलसंग अरुचिक्लमः, ठीक है। अष्टांग हृदय की कोटेशन है, ये मैं पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे वापस नहीं लिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप पहले वो देखेंगे, ठीक है। स्रोतोरोध मतलब कि स्रोतस में अवरोध आ जाएगा, बलभ्रंश मतलब कि स्ट्रेंथ है वो कम हो जाएगी, गौरव मतलब कि हैवीनेस आएगा, अनिल मूढ़ता, अनिल मतलब कि वात, उसका चल गुण बढ़ जाएगा, ठीक है, उसकी वजह से जो उसकी प्रॉपर गति है वात की वो नहीं हो पाएगी, आलस्य आ जाएगा शरीर में, अपंक्ति मतलब कि इंडाइजेशन, निष्ठिव मतलब कि सलाइवेशन, मलसंग मतलब कि विबंध कॉन्स्टिपेशन हो जाएगा, अरुचि मतलब कि एनोरेक्सिया, और क्लम, क्लम का मतलब होता है बिना काम करे थकान महसूस होना, ठीक है। तो ये सब आम के जनरल फीचर्स हैं, ठीक है। आपको ये कोटेशन याद रखनी है। तो इसका जो नेक्स्ट वीडियो रहेगा वो specific specific features of साम एंड निराम दोष एंड पुरुष पे रहेगा, ठीक है। और अगर आपको और भी कोई टॉपिक चाहिए तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं कि इसका वीडियो आप पहले बना दो तो हम उसका ट्राई करेंगे, ठीक है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो please like, share and subscribe the channel. Thank you. और अगर आपको इसके नोट्स चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ठीक है।